एजुकेटेड आदमी का मतलब यह नहीं होता कि आप किसी चीज का ऐसे ही विरोध करें। हम पढ़े लिखे लोग हैं, हम धर्म को नहीं मानते। आप कहते हैं कि हिंदुस्तान के संत वगैरह सबको बेवकूफ बनाते हैं। सर आप कहिए मत इन बातों को। सेंस ऑफ इंक्वायरी। एक मंत्र मैं आपको देता हूं, वो मंत्र आप अपनी डायरी में लिख लीजिए, उसे फॉलो करिए। जैसे आमतौर पर मैंने देखा है कि बहुत <clears throat> जो साइंस स्ट्रीम के ज्यादा लोग हैं उन्हें रिलीजन, धर्म, स्पिरिचुअलिज्म, इन सब चीजों से बड़ा एक डिस्टेंस होता है कि नहीं नहीं अरे कुछ नहीं होता, हम तो लॉजिक की बात करेंगे, हम तो तर्क की बात करेंगे, हम एविडेंसेस की बात करेंगे। हाँ बिल्कुल ये सही भी है, it's a very good approach कि ऐसा होना चाहिए, पर आप कम से कम एक्सपेरिमेंट करें इन फील्ड में, और जब आपको कोई रिजल्ट ना मिले तब आप किसी ओपिनियन पर आए। सर एजुकेटेड आदमी का मतलब यह नहीं होता कि आप किसी चीज का ऐसे ही विरोध करें। हम पढ़े लिखे लोग हैं, हम धर्म को नहीं मानते। सर यहीं पर आप पढ़े लिखे लोग हैं, आप धर्म को मानिए मत, आप धर्म को जानने की कोशिश तो करिए। ये इंस्टेंस मैं इसलिए ले रहा हूं, डॉक्टर के के अग्रवाल की वजह से ले रहा हूं, बड़ी महान शख्सियत है हिंदुस्तान की, हम सब उन्हें श्रद्धांजलि दे रहे हैं। और महाभारत पर उन्होंने बड़ी गहन रिसर्च किया, बहुत ज्यादा काम किया डॉक्टर के के अग्रवाल ने महाभारत पर, और कहा कि लॉर्ड कृष्णा जो थे वो विश्व के पहले ह्यूमन काउंसलर थे। उन्होंने कहा कि बहुत सारी जो साइकोलॉजिकल चैलेंजेस हैं उनका सॉल्यूशन है महाभारत में। उन्होंने कहा कि साइकियाट्रिस्टों को इस ग्रंथ को एक बार रिफर करना चाहिए, इसमें बड़े सारे सॉल्यूशंस हैं, बड़े सारे मानवीय मन से जुड़े हुए सॉल्यूशन। <clears throat> मन एक मिस्ट्री, मन एक मिस्ट्री, मन, इसलिए शांति के लिए एक बड़ा प्यारा वर्ड है आमन। आपने भी गौर किया होगा, अमन, अमन हम ऐसा ही कह देते हैं कि अमन, शांत, अमन होना चाहिए, अमन का पैगाम लेकर आए हैं, यानी अशांति का जो संबंध है वो इससे। और डॉक्टर के के अग्रवाल ने कहा कि महाभारत जो है वो एक बड़ा ही Scientific टाइप का ग्रंथ है। मेरा कहना यह है कि एजुकेशन का मतलब सिर्फ विरोध नहीं होता, एजुकेशन का मतलब होता है the spirit of inquiry.
स्पिरिचुअलिज्म है, आप कहते हैं कि हिंदुस्तान के संत वगैरह सबको बेवकूफ बनाते हैं। सर आप कहिए मत इन बातों को। सेंस ऑफ इंक्वायरी, अगर ध्यान की बात उठती है, मेडिटेशन की बात उठती है, योगा की बात उठती है, हमारे डॉक्टर योगेश वालेचा हैं नोएडा में, बड़े जबरदस्त एमडी हैं, एमडी मेडिसिन, बहुत ही जबरदस्त पर्सनालिटी है नोएडा में डॉक्टर योगेश वालेचा। मैं तो मतलब बड़ा खुशनसीब हूं उन जैसे डॉक्टर से मिलकर। तो जब मेरा शुगर लेवल बढ़ना शुरू हुआ तो उन्होंने कहा ओझा जी ये बताइए, आपको डॉक्टर जैसी सलाह दूं या एक व्यक्ति के रूप में सलाह दूं? मैंने कहा जी बताएं। तो मुझे थोड़ी सी सार्कोइडोसिस की प्रॉब्लम हो गई थी, तो उन्होंने स्टेरॉइड देना शुरू किया, स्टेरॉइड से शुगर लेवल बढ़ना शुरू हुआ। तो कहा एक सिंपल सी बड़ी बात है कि आप एक्सरसाइज बढ़ा दीजिए। मैंने कहा सर योगा तो मैं करता हूं। बोले yoga is a very good thing, yoga is a very good thing, but हम योगा को एक्सरसाइज नहीं मानते। तो आप योगा भी करिए और एक्सरसाइज भी करिए और ज्यादा करिए, मेडिसिन को एंटर मत करने दीजिए। और एक मंत्र मैं आपको देता हूं, वो मंत्र आप अपनी डायरी में लिख लीजिए, उसे फॉलो करिए। No exercise no rich food. और सर वो मंत्र इतना काम कर रहा है, इतना काम कर रहा है कि मैं आपको क्या बताऊं। उन्होंने ये नहीं कहा no exercise no food, no no no, उन्होंने कहा no exercise no rich food. जैसे आप कहीं जा रहे हैं, आप एक्सरसाइज नहीं कर पा रहे हैं, आप दौड़ नहीं पा रहे हैं, जॉगिंग नहीं कर पा रहे, तो उन्होंने कहा ठीक है हम एक्सरसाइज नहीं करेंगे तो हम रिच फूड भी नहीं खाएंगे। एजुकेशन आपके अंदर जो चीज डेवलप करती है ना, वह है सेंस ऑफ इंक्वायरी। मन जिन्होंने अपने वश में कर लिया वो महावीर हो गए। अब हम जब महावीर कहते हैं तो हमें सिर्फ जैन मुनि महावीर की याद आती है। महावीर मतलब हर वो आदमी जिसने अपने मन को अपने कब्जे में कर लिया है। हम हनुमान जी को महावीर कहते हैं। हनुमान चालीसा इसीलिए पढ़ने पर जोर दिया जाता है कि साहब आप देखो क्या साइंस है उसकी, उसकी एक एक लाइन इतनी Scientific है कि अगर उसे इंक्वायरी करने की कोशिश की जाए तो मेरे ख्याल से 99% प्रॉब्लम अपने आप खत्म हो जाएगी। जय हिंद।